आज एक मेंट के अंदर स्टिल लाइफ को समझने वाले हैं सबसे पहले देखो वर्टिकल लाइन ड्रॉ करो कोई भी शेप ड्रॉ करना है उसके बाद सर्किल्स जो की इलिप्स के फॉर्म में होंगे वो इस तरह से ड्रॉ करना शुरू करतो और ये लेटे हुए सर्किल्स आपको मदद करेंगे इस शेप को कम्प्लीट करने में तो जब भी आप ऐसे ड्रॉइंग करो तो कोशिश करो इस तरह से मल्टिबल सर्किल्स क्रेट कर लो ताकि जो डिमेंशन हैं वो उन सर्किल्स के थूरू ड्रॉ कर सकें ये एक तरह से हम स्ट्रक्चर कर रहे हैं हम एक स्ट्रक्चर को क्रेट कर रहे हैं वो शेप को बनाने के लिए ताकि हमारा जो सिमेट्रिसिटी है वो भी बना रहे और जो प्रपोर्शन है वो भी सही से बन जाए हमारी ट्रॉइंग में तो बहुत ही सिंपल है बहुत डिफिकल्ट नहीं है और उसके बाद आप उसको एड ओन कर सकते हो उसमें डाक वेल्यूज को फिर शेडिग अड़ कर सकते हो और जब आप शेडिंग करेंगे तो उसके उसको फिर या प्रॉपर ब्लेंड कर सकते हो उसको इस तरहीं से तो